सूरदेव की उपासना का पर्व, डाला छट में भक्तों ने अर्ग देकर की सूरदेव की उपासना हिंदों में छट पूजा का विशेश महत्तों माना जाता है कार्तिक माह में छट पूजा मुख रूप से सूरदेव की उपासना का पर्व है छट को सूरदेवता की बहन माना जाता है सूर उपासना करने से छट माई प्रशन होती है इसी कामना से लोग सूरदेव को अर्ग देकर घर में धन धान और सुक शांती की कामना करती है इसी कामना के साथ भक्तों ने इस्थानिय बाबा घाट में शूरदेव को अर्ग देकर उनकी पूजा अर्चला की छट पर्व की शुरुआत कार्तिक शुक्ल चतुर्थी से होती है जिसका कार्तिक शुक्ल शुक्तमी को प्राता कालिन शूर को अर्ग देकर विद्बत पूजा कर प्रशाद बाट कर समापन किया जाता है भी लुक्तमी पूज нашей म्रूछ से होती है की जाता है भी भी रखोपने विद्बत में विद्बत की यह तार्चमीन शरुष थोजबत बाहसां अर्फेवक्त होती है श्लीनित दर्गिकْ पनेतन है ए सुड़ ए पुल proper निवता! ओुझ खड़ respond झाल झाल